हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया। आज हम केमिस्ट्री के लेक्चर में हेलो एरिन और हेलो एल्केन जो है उसके ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे। इसका जो वेटेड है वो थोड़ा सा कम है, लेकिन फिर भी अच्छा और इजी चैप्टर है। हेलो एरिन, हेलो एल्केन। आप जानते हैं आर एक्स को हेलो एल्केन कहा जाता है, और अगर यहाँ पर बेंजीन रिंग यूज कर लें then it is called halo arene. तो फर्स्ट हम यूज करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, बहुविकल्पीय प्रश्न। पहला क्वेश्चन है, एल्किल हेलाइड Mg के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्या बनाता है? Alkyl halide is dry in sorry alkyl halide in dry ether with magnesium Mg forms. तो आपने ये रिएक्शन अगर आपको याद हो, R X is react with magnesium in the magnesium in the presence of dry ether. Alkyl halide शुष्क ईथर की उपस्थिति में मैग्नीशियम से जब रिएक्शन करता है तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है। R M G X means Grignard reagent form करता है। R M G X Grignard reagent form करता है। तो इसका आंसर होगा Grignard reagent, B Grignard reagent answer याद रखेंगे। तो एल्किल हेलाइड जो है वो मैग्नीशियम मेटल से रिएक्शन करके ग्रिग्नार्ड रिएजेंट फॉर्म करता है। आपको कंफ्यूजन हो सकता है, अगर सोडियम मेटल होती then it is called Wurtz reaction, तो वुर्ट्ज रिएक्शन अलग होती है, उसमें एल्केन फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, किसका द्विध्रुव आघूर्ण सर्वाधिक होगा? तो किसका डायपोल मोमेंट मैक्सिमम होगा? अब डायपोल मोमेंट अगर इन सब में देखा जाए तो इसका तो जीरो होगा, इसका जीरो होगा, इन दोनों का जीरो नहीं होगा, क्योंकि ये सेम हाइड्रोजन है, यहाँ क्लोरीन है, तो जीरो होना ही है, लेकिन इधर जीरो नहीं होगा। हमारा आंसर होगा C H two C L two. यहाँ पर C H two C L two का मैग्नेटिक ये मैक्सिमम डायपोल मोमेंट होगा। तो which has maximum dipole moment, answer है C H two C L two. Next है, आयोडीन और एन ए ओ एच को निम्न के साथ गर्म करने पर आयोडोफॉर्म बनता है। Iodoform is formed by heating iodine and N A O H with the following. Iodoform reaction आप जानते हैं कौन-कौन देता है। Ethyl alcohol gives iodoform reaction, acetaldehyde also gives iodoform reaction, and acetone is also form iodoform with iodine and NaOH. अब आप सिलेक्ट कर लीजिए आयोडोफॉर्म किससे बनेगा, तो आंसर है C two H five O H forms iodoform with NaOH and iodine. Next question है, किसका सामान्य नाम फॉस्जीन है? Which is common नाम फॉस्जीन। फॉस्जीन आप जानते हैं क्लोरोफॉर्म जो है C H C L three का जब ऑक्सीडेशन होता है सनलाइट की प्रेजेंस में तो वो एच एंड सी एल के प्लेस पर ऑक्सीजन और इस टाइप का एक फार्मूला जनरेट करता है, इस टाइप का एक गैस जनरेट करता है, एच सी एल स्केप हो जाता है, इसके बाहर निकल जाता है। C O C L two is called phosgene. तो फॉस्जीन का फार्मूला क्या होगा? सी ओ सी एल टू, और उसका नाम होगा कार्बोनिल क्लोराइड। तो carbonyl chloride is called phosgene. इसमें एक और है कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो कार्बन टेट्राक्लोराइड को पायरीन कहा जाता है, याद रखेंगे पायरीन आग बुझाने के काम आता है। तो इस पर भी एक क्वेश्चन आता रहता आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन आसानी से एस एन वन मैकेनिज्म से रिएक्शन देगा? Which of the following will undergo S N one reaction most readily? तो एस एन वन कौन देता है? अब थ्री डिग्री तो सभी है, थ्री डिग्री हमको पता है कि थ्री डिग्री एल्किल हैलाइड जो है वो इजीली एस एन वन देता है, लेकिन अगर इनमें बात करें तो कौन देगा? अब ये जो है बॉन्ड पर डिपेंड करता है, बॉन्ड लेंथ अगर हाई है तो रिएक्टिविटी क्या होगी, वेरी लार्ज होगी। यहाँ पर सी एफ है, सी बी आर है, सी आई है और सी सी एल है। तो S N one easily break मतलब इजीली कौन देगा, तो हमारा आंसर होना चाहिए C C L three thrice C I, क्योंकि आयोडीन जो है उसका एटॉमिक साइज बड़ा होता है तो बॉन्ड लेंथ हाई होगी, इजीली ब्रेक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिल इन द ब्लैंक्स, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। C H three C H C L two dash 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 dihalide कहलाता है। C H three C H C L two is called dash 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 dihalide. अब आपने पढ़ा है ये कार्बन एटम है, इसमें अगर हेलोजन एक ही एटम पर अटैच है then it is called gem dihalide, gem geminal. और अगर कार्बन एटम अलग-अलग कार्बन पर अटैच है then it is called vis dihalide, vicinal. तो यहाँ पर अगर एक ही पर कार्बन एटम है देन ये क्या कहलाएगा, जेम डाइहेलाइड। तो यहाँ पर आ जाएगा gem dihalide, answer gem dihalide. Khalistan halide के सूंघने से बेहोशी आ जाती है, विच हैज एनेस्थेटिक इफेक्ट। तो आप जानते हैं एनेस्थेटिक इफेक्ट वाला कौन सा एल्किल हैलाइड है, क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म जो है वो एनेस्थेटिक इफेक्ट शो करता है। नेक्स्ट है क्लोरोबेंजीन और क्लोरल की क्रिया से क्या बनता है। तो मैं आपको ये जो रिएक्शन है एक इंपॉर्टेंट है, is dash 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 is formed by the reaction of chloral and chlorobenzene. Chloral क्या होता है बेटा, सी एच सी, क्लोरल की बात करते हैं, C C L three C H O, it is a chloral. When chloral is react with chlorobenzene, chlorobenzene के टू मॉलिक्यूल रिएक्शन करते हैं इस टाइप से, ये most IMP reaction what happened when में हो सकती है। यहाँ पर हाइड्रोजन हम शो करेंगे, हमको रिक्वायर्ड है, यहाँ भी हाइड्रोजन शो करेंगे और देखो अब क्या रिएक्शन होगी। ये कंसंट्रेट H two S O four की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल बाहर चले जाएगा। कंसंट्रेट H two S O four की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी। क्या होगा? कुछ नहीं होगा। ये कार्बन एटम क्या करता है बेटा, इन दोनों बेंजीन से अटैच हो जाता है। जो फॉर्म हो रहा है उसका आपको इजीली, इजी वे में नेम पता होना चाहिए क्या है ये। प्लस वाटर, तो देखिए क्या आएगा। ये जो फॉर्म हो रहा है इट इज अ डीडीटी। तो क्लोरोबेंजीन और क्लोरल की क्रिया से क्या बनता है? डीडीटी बनता है। Dichloro diphenyl trichloro ethane is called DDT. Next question, Sandmeyer अभिक्रिया का उत्पाद क्या है? सैंडमेयर अभिक्रिया, सैंडमेयर रिएक्शन का प्रोडक्ट क्या होता है? तो सैंडमेयर रिएक्शन आपको आना चाहिए। व्हेन फिनॉल, फिनॉल होता है आप जानते होंगे, बेंजीन रिंग पर OH आ जाए। When phenol is heated with or treated with chloroform and caustic potash or alcoholic KOH, 3K, 3Cl, thrice KCl, 1H, 2H, 2H and 2OH, twice H2O. तो हम इस टाइप से लिखते हैं thrice KCl plus twice H2O। और आप जानते हैं कि OH जो है आर्थो पैरा डायरेक्टेड होता है, तो यहाँ से इसे चले गया है वाटर के फॉर्म में, और यहाँ पर रिमेनिंग एक ग्रुप आ जाएगा CHO। It is called salicylaldehyde और आर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड। तो यही सैंडमेयर रिएक्शन का, सॉरी ये मैंने रिमर टिमेन एक्सप्लेन कर दी, सैंडमेयर पूछा है, सॉरी। तो सैंडमेयर जो है, सैंडमेयर कुछ अलग ही होती है रिएक्शन, सॉरी सॉरी। सैंडमेयर जो है उसमें तो बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड आता है, N two C L, benzene diazonium chloride, और इसकी reaction H C L H B R के साथ होती है in the presence of C U B R. Okay, तो या तो यहाँ पर बेंजीन रिंग पर ब्रोमीन आ जाता है, अगर यहाँ एच सी एल रहेगा तो बेंजीन रिंग पर क्लोरीन आ जाएगा। Then chlorobenzene और ब्रोमोबेंजीन इज फॉर्म। अगर यहाँ हम बात करें तो bromobenzene is form, plus nitrogen आ जाएगा, प्लस एच सी एल आ जाएगा। It is called Sandmeyer. तो हेलो एरिन इज फॉर्म्ड, इसका जो प्रोडक्ट होगा वो होगा हेलो एरिन। हेलो एरिन याद रखेंगे, हेलो एरिन बनेगा बेटा, गलती से दिमाग चल गया अलग। C six H six C L six का व्यापारिक नाम, the commercial name of C six H six, इसका कॉमन नेम होता है B S C, benzene hexachloride, और इसका व्यापारिक नाम जो है, कमर्शियल नेम जो है वो होता है गैमेक्सिन। गैमेक्सिन याद रखेंगे, गैमेक्सिन नाम से ये कमर्शियली प्रोडक्ट सेल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैच द कॉलम। विलियमसन संश्लेषण, निश्चेतक, सैंडमेयर, रीमर टीमन और उल्मान। अब आपको बताना है किसका क्या आएगा। विलियमसन जो है वो डायथिल ईथर के फॉर्मेशन की एक मेथड होती है विलियमसन सिंथेसिस। निश्चेतक या संज्ञाकारी या एनेस्थेटिया, एनेस्थेटिक एजेंट के फॉर्म में क्लोरोफॉर्म यूज होता है। सैंडमेयर हेलो एरिन अभी बताई थी मैंने। रीमर टीमैन सैलिसिल्डिहाइड, चलो लगे हाथ वो भी बता दी। और उल्मान रिएक्शन जो है उसके थ्रू डायफेनिल या बायफेनिल का फॉर्मेशन होता है। तो विलियमसन के थ्रू ईथर, निश्चेतक क्लोरोफॉर्म होता है, सैंडमेयर से हेलोएरिन फॉर्म होता है, रीमर टीमैन से सैलिसिल्डिहाइड फॉर्म होता है और उल्मान से डायफेनिल फॉर्म होता है। इसी को इंग्लिश में हम डिस्कस करते हैं। विलियमसन सिंथेसिस जो है वो मेथड होती है डायफेनिल के फॉर्मेशन की, एनेस्थेटिक एजेंट क्लोरोफॉर्म होता है, सैंडमेयर से हेलोएरिन का फॉर्मेशन होता है, रीमर टीमैन जो है उससे सैलिसिल्डिहाइड फॉर्म होता है, डायफेनिल पे लिख दिया सॉरी, ईथर जो है वो फॉर्म होता है फर्स्ट से, और डायफेनिल से उल्मान, उल्मान रिएक्शन से डायफेनिल फॉर्म होता है। रिपीट कर रहा हूँ, Williamson synthesis ether form, diethyl ether formation की एक मेथड है, एनेस्थेटिया के फॉर्म में क्लोरोफॉर्म यूज किया जाता है, सैंडमेयर हेलोएरिन के लिए यूज होती है, रीमर टीमैन सैलिसिल्डिहाइड के लिए और उल्मान रिएक्शन डायफेनिल के लिए यूज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वाक्य या एक शब्द में उत्तर दीजिए। Answer in one sentence और वन वर्ड। गैमेक्सिन का फार्मूला अभी बताया मैंने, C six H six C L six, इसके बहुत सारे नेम हैं। इसको बी एस सी कहा जाता है, इसको one two three four five six hexachloro cyclohexane कहा जाता है, इसको लेंडेन बोलते हैं, इसको ट्रिपल सिक्स बोलते हैं, इसको ट्रिपल ए ट्रिपल ई बोलते हैं, बहुत सारे नाम हैं।
Chlorofluorocarbon C F two C L two क्या कहलाता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन फ्रियॉन कहलाता है ये, फ्रियॉन याद रखेंगे, इसको फ्रियॉन कहा जाता है। ये फ्री रेडिकल जनरेट करता है, so it is called freon. शुद्ध क्लोरोफॉर्म की पहचान किससे की जाती है? तो AgNO3 जो है वो एक सबस्टेंट है जिसके थ्रू सिल्वर नाइट्रेट के थ्रू हम किसकी पहचान कर सकते हैं, किसका प्योर टेस्ट कर सकते हैं, क्लोरोफॉर्म का। तो याद रखेंगे AgNO3 के, AgNO3 के थ्रू हम फाइंड कर सकते हैं, क्लोरोफॉर्म टेस्ट कर सकते हैं। क्लोरोबेंजीन की किससे क्रिया कराने पर डीडीटी बनता है? तो क्लोरोबेंजीन क्लोरल से रिएक्शन होती है, C C L three C H O. ये भी मैंने आपको रिएक्शन अभी बताई थी कि क्लोरोफॉर्म जो है उसको फॉर्म कर, क्लोरोफॉर्म नहीं, डीडीटी जो है इसको फॉर्म करने के लिए हम क्या करते हैं, क्लोरोबेंजीन की रिएक्शन किससे कराते हैं, हमारे क्लोरल से, chloral C C L three C H O. अगर इसका आईयूपीएसी नेम पूछे तो क्या होगा, trichloro acetaldehyde, trichloro sorry ethanal, acetaldehyde जो है उसका आईयूपीएसी नाम एथेनल होता है। <coughs> सॉरी, वुर्ट्ज रिएक्शन में कौन सी मेटल का यूज होता है? Sodium metal is used in Wurtz reaction. Wurtz reaction में सोडियम मेटल यूज्ड होती है। तो ये लास्ट क्वेश्चन था, इतना ही है इस चैप्टर में, ज़्यादा नहीं है क्योंकि इसका वेटेज कम है, पर ये सब जितने क्वेश्चन हमने पढ़े काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वुर्ट्ज रिएक्शन का क्वेश्चन आया हुआ है, इसमें सोडियम मेटल यूज होती है। तो थैंक यू। आज का हमारा जो <clears throat> सेशन है कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.